वैसे ही बहुत कंट्रोवर्सी हो रखी है। कोड ऑफ कंडक्ट के रिगार्डिंग उन्होंने एग्रीमेंट में जो मेंशन किया हुआ है, एग्रीमेंट में मेंशन किया हुआ है कि आप कोई भी पॉलिटिकल नेचर की स्टेटमेंट नहीं देंगे, लेकिन वो पॉलिटिकल नेचर की स्टेटमेंट क्या होती है उसकी कोई डेफिनेशन कहीं पे भी नहीं है। आप किस स्टेटमेंट को साइट करोगे कि ये स्टेटमेंट पॉलिटिकल नेचर की है? जनरली एक आम आदमी कोई बयान दे रहा है, क्या वो स्टेटमेंट पॉलिटिकल नेचर की है? तो उन्होंने सिर्फ ये कहा कि ये स्टेटमेंट पॉलिटिकल नेचर की है। उन्होंने अपनी ईमेल में एक ट्वीट का लिंक उठा के मुझे पोस्ट कर दिया। उन्होंने बोल दिया कि इस ट्वीट में ये लिखा हुआ है जिसकी वजह से हमारी रेपुटेशन जो है, हमारी गुडविल जो है वो डिस्ट्रॉय हो रही है। तो ये आ, उन्होंने अपने अकॉर्डिंग जो भी इंटरप्रिटेशन की, ना ही उन्होंने मुझसे कोई ज़्यादा डिस्कशन किया, ना ही
सर आप मानते हैं ये पर्सनल व्यू था आपका, आपको मानते हैं कि शायद ये उस समय नहीं कहना चाहिए, या आप अपने स्टैंड पे बरकरार हैं कि जो आपने कहा किया वो सही किया?
नहीं मैम, मैं मैंने जो बोला, मैंने अपने स्टूडेंट्स के लिए जो बोला वो मैंने सही बोला और मैं उस स्टैंड पे आज भी बरकरार हूँ मैम। मैं आज भी अपने जितने मेरे से बच्चे पढ़ रहे हैं मैं उसको आज भी इसी डायरेक्शन में गाइड करूंगा कि आप पढ़े लिखे इंसान को चुने। ऑब्वियसली बात है मैम, आप आज यहाँ पे बैठे हैं बिकॉज ऑफ योर एजुकेशन। शायद एक नीचे जो रिक्शा चला रहा है वो इतना एजुकेटेड नहीं है आपकी जगह पे आके बैठ सके। So education plays a very important role in everyone's life. तो मैंने इसमें गलत क्या कहा? I am just giving a right direction to my students जो मुझसे कनेक्टेड हैं। कोई पॉलिटिकल प्रोपोगंडा नहीं था, कोई पॉलिटिकल पार्टी का नाम नहीं लिया गया, किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएशन नहीं है, किसी पर्सन का नाम नहीं लिया गया। अपने अकॉर्डिंग आप कुछ भी कर।
कैसे एक वीडियो वायरल हुआ, उस वीडियो के अंदर पढ़े लिखे नेता को वोट देने की जो अपील है उसके चलते Unacademy के द्वारा उनको टर्मिनेट किया जाना अपने आप में एक सुर्खी बन गया। फिलहाल के लिए आप यहां पर एक ट्विटर हैंडल है जो हम चेक कर रहे थे, वहां पर जानकारी प्राप्त हुई कि इस टीचर को Unacademy के द्वारा निकाले जाने पर जो अनइंस्टॉल Unacademy नामक कैंपेन चला उसके चलते 96,000 इंडिविजुअल्स ने Unacademy के एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दिया। जस्ट फॉर क्यूरोसिटी मैंने इनके नाम को Unacademy पर सर्च किया। किनके नाम को? अरुण सांगवान के नाम को मैंने, Karan Sangwan के नाम को मैंने सर्च किया कि मैंने कहा यार Unacademy पे इनके कितने फॉलोअर्स थे, क्योंकि मिलियंस में फॉलोअर्स होते हैं जब आप अच्छे फैकल्टी होते हैं, लाखों में फॉलोअर्स होते हैं। मुझे यहां पर इनके फॉलोअर्स की संख्या दिखाई दी चौदह हजार। मतलब Unacademy के लिए ये बहुत महंगा सौदा साबित हुआ। जितने ये फॉलोअर्स लेकर Unacademy में नहीं आए थे उससे ज्यादा तो इनके कारण अनइंस्टॉल हो गए हैं। भैया बहुत महंगा सौदा साबित हुआ Unacademy के लिए। वीडियो दिखाता हूं वहां से।
मुझे भी ऐसा लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे मेरे मेरिट्स हैं, बहुत सारे केस नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हमने भी बनाए थे। ठीक है, हर किसी के लिए बहुत मेहनत है, आप लोगों को भी काम मिल गया। लेकिन एक चीज याद रखना, अगली बार जब भी अपना वोट दो, किसी पढ़े लिखे इंसान को अपना वोट देना, ताकि ये सब कुछ दोबारा जीवन में ना झेलना पड़े। ठीक है, चलो ठीक है, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखिएगा, ऐसे इंसान को चुने जो पढ़ा लिखा हो, ठीक है, जो समझ सके चीजों को। सिर्फ ऐसे इंसान को ना चुने जिनको सिर्फ बदलना आता हो, नाम चेंज करना आता हो, है ना। तो मेक योर डिसीजन प्रॉपरली, है ना।
अब इन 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 टीचर महोदय ने जो जो ज्ञान दिया है, अब इसी का पूरा विश्लेषण कर देते हैं हम, यहीं पर खड़े खड़े विश्लेषण कर देते हैं।
मुझे भी ऐसा ही लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत,
आप भी शिक्षक रहे हैं, छोटा मोटा ज्ञान हमें भी है, हम भी पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स क्लियर एक बार नहीं दो दो बार करके बैठे हुए हैं। इतना बेवकूफी ज्ञान के अंदर हमें भी नहीं है कि आप जो कह रहे हैं वो हमें समझ में ना आए। एक बार इनकी ही बात का हम थोड़ा सा एनालिसिस कर लेते हैं। गजब राजनीति हो रही है भाई साहब इस बात के ऊपर, लेकिन हाँ, इस विषय के ऊपर विश्लेषण अभी तक मैंने इतने वीडियोस देखे, सब लोगों ने एक लाइन तो उठा रखी है। क्या लाइन उठा रखी है? कि पढ़े लिखे को वोट देना। इससे पहले की जो लाइन ये बोल रहे हैं उस पर कोई जोर ही नहीं दे रहा है, क्योंकि कईयों के तो वो ऊपर से निकल रही है कि पता नहीं कुछ बोल रहा होगा, और कईयों को पता ही नहीं है कि कंटेक्स्ट क्या है, कि किस मामले में बोल रहा है। चलिए मैं दोनों ही बातें क्लियर कर देता हूं, क्योंकि हम ऑलरेडी इस चीज से कनेक्टेड हैं। अब आइए सुनते हैं, दोबारा से सुनते हैं।
मुझे भी ऐसा ही लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे मेरे मेरिट्स हैं, बहुत सारे केस नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हमने भी बनाए थे।
मुझे भी मुझे भी ऐसा लग रहा था कि मैं हंसूं या रोऊं। मेरे पास भी मेरे अपने बनाए हुए नोट्स हैं, बेयर एक्ट्स हैं, बेयर एक्ट्स हैं, अब उनको बना करके इन्होंने रखा हुआ है। अब ये लाइन को आगे सुनते चले, मेरे पास भी मेरे नोट्स हैं, हंसूं या रोऊं, बेयर एक्ट्स हैं। आगे
मुझे भी ऐसा ही लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे मेरे मेरिट्स हैं, बहुत सारे केस नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हमने भी बनाए थे। ठीक है, हर किसी के लिए बहुत मेहनत है, आप लोगों को भी काम मिल गया। लेकिन एक चीज याद,
अब यहाँ के बाद जो इन्होंने बोला वो तो सबको ध्यान है, लेकिन जो जिस बारे में बोल रहे हैं उस पर कोई चर्चा नहीं कर रहा है। मैं बताता हूँ किस बारे में बात कर रहे हैं, उस पर हमने भी वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो उसे देखिएगा ताकि थोड़ा सा आपके दिमाग में क्लैरिटी आए ये किस विषय पर बोल रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिस बात को उठाया जा रहा है कि इन्होंने सरकार का नाम थोड़ी लिया था, अरे भैया इन्होंने सरकार का ही नाम लिया था। आप चाहिए तो मैं प्रूव कर देता हूं, दो मिनट मेरे साथ सेशन के अंदर आगे चलिए। इन्होंने कहा ना, आइए मैं चेक कराता हूं, आइए इन्होंने किस जगह ये बात कही अब वो सुन लीजिए। रिसेंटली अमित शाह जी के द्वारा लोकसभा के अंदर एक बिल लाया गया था जिसमें आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस एक्ट, इन तीनों के नाम परिवर्तित किए गए, इनमें धाराओं में परिवर्तन किया गया, धाराओं को बदलकर अलग धाराओं के नाम से कहा गया, नया नाम दिया गया। उस पर फिर से आता हूं मैं उसी वीडियो पर जो इनका वीडियो है जिसमें ये लाइन बोल रहे हैं।
मुझे भी ऐसा ही लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे मेरे मेरिट्स हैं, बहुत सारे केस नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हमने भी बनाए थे। ठीक है, हर किसी के लिए बहुत मेहनत है, आप लोगों को भी काम मिल गया। लेकिन एक चीज याद,
बहुत मेहनत है, क्योंकि भाई अब इसके अंदर आपको भी काम मिल गया। अब एंड में जो ये लाइन बोल रहे हैं,
मुझे भी ऐसा ही लगा था मैं रोऊं या हंसूं, क्योंकि मेरे पास भी बहुत सारे मेरे मेरिट्स हैं, बहुत सारे केस नोट्स हैं, बहुत सारे नोट्स हमने भी बनाए थे, ठीक है। हर किसी के लिए बहुत मेहनत है, आप लोगों को भी काम मिल गया। लेकिन एक चीज याद रखना, अगली बार जब भी अपना वोट दो, किसी पढ़े लिखे इंसान को अपना वोट देना, ताकि ये सब कुछ दोबारा जीवन में ना झेलना पड़े, ठीक है। चलो,
ये सब कुछ दोबारा ना झेलना पड़े,
ठीक है, नेक्स्ट टाइम ध्यान रखिएगा, ऐसे इंसान को चुने जो पढ़ा लिखा हो, ठीक है, जो समझ सके चीजों को।
ऐसे इंसान को चुने जो पढ़,
सिर्फ ऐसे इंसान को ना चुने जिनको सिर्फ बदलना आता हो, नाम चेंज करना आता हो।
ऐसे इंसान को ना चुने जिन्हें केवल बदलना आता हो, नाम बदलना आता हो। इंटरेस्टिंगली अगर कोई ये बात उठाकर पूछे इनसे, नाम बदलना आता हो, आप बेयर एक्ट्स की बात कर रहे हो, नाम बदलने की बात कर रहे हो, आप तो सीधा सरकार के ऊपर बात कर रहे हो ना भाई, सरकार के ऊपर सीधा बात कर रहे हो। इसके बाद अपोजिशन इस बात को लेकर आनंद ले रहा है, इन्होंने पढ़े लिखे की बात की है, इन्होंने सरकार की बात थोड़ी की है। भाई साहब ये तो कंटेक्स्ट है ना, ये राजनीति वालों से ज्यादा कौन जानता है। पर वही वाली बात है, कितनी चीज आपको दिखाई जाए, तो यहाँ पर दिखाया इतना ही जा रहा है बार बार, पढ़े लिखे को वोट देना, इसने ये कहा, इसलिए Unacademy ने इसको निकाल दिया। फिर बड़ा सवाल ये बनता है, Unacademy ने क्यों निकाल दिया भाई? Unacademy ने इसलिए निकाल दिया क्योंकि आप Unacademy के मंच का उपयोग वोट को या फिर किसी के मत को बनाने और बिगाड़ने में कर रहे हो। क्या ऐसा अलाउड नहीं है क्या? Unacademy इस बात की मना करता है। Unacademy के तरफ से जो स्पष्टीकरण दिया गया उसमें उन्होंने ये कहा कि भाई हमारा उद्देश्य केवल स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, हम स्टूडेंट्स को अपनी तरफ से ये नहीं बताते कि आप क्या करें और क्या ना करें, भाई कौन सी राजनीतिक पार्टी में जाएँ क्या ना जाएँ। तो सीधा यहाँ पर यह व्यक्ति खड़ा होकर के मंच का दुरुपयोग कर रहा है जो कि उनके कोड ऑफ कंडक्ट के खिलाफ है। यह था पूरा की पूरा मामला। अब सरकार ने ऐसा क्यों किया था, सरकार ने नाम बदलने का काम क्यों किया था? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 2022 में लाल किले से जो पाँच प्रण लिए गए थे उनमें से एक प्रण था कि कोई भी अगर कॉलोनियल माइंडसेट यानी कि उपनिवेशिक विचारधारा का अगर कोई भी विचार दिमाग में है तो उसे हटाना होगा। आइए इसके बारे में थोड़ा सा आगे जानकारी प्राप्त करिए। अमित शाह जी के द्वारा दी गई जानकारी में उन्होंने बताया कि 18 राज्यों ने, 6 केंद्र शासित प्रदेशों ने, भारत की सुप्रीम कोर्ट ने, 22 हाई कोर्ट ने, न्यायिक संस्थानों ने, 142 सांसदों ने, 270 विधायकों ने इस विधेयक को लेकर सुझाव दिए हैं। यानी लोकसभा में जो विधेयक आया है वो एक दिन में नहीं आ गया है, चार साल में एक सौ अट्ठावन बैठकें हुई हैं। अब अगला सवाल यह बनता है, अगर ये टीचर का मुद्दा इतना ही हाईलाइट होना है तो अनपढ़ की अगर बात की जा रही है तो क्या ये सब लोग अनपढ़ हो गए?
अगर ये व्यक्ति टीचर का कंटेक्स्ट बार बार इस बात को लेकर हो रहा है कि इन्होंने नाम बदल दिए, तो भाई साहब इतने लोग, फिर तो भाई साहब ये कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट भी बनता जा रहा है। वकील साहब, आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए कि आपने इस कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को भी अनपढ़ करार दे दिया, अगर आपके सवाल का सही मायने में अर्थ निकाल लिया जाए। काश हमारी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट इतनी वेली ना होती कि इस बात पर रिएक्ट करती। अब वो है भी नहीं कि आपकी इस बात पर रिएक्ट करें। अदरवाइज़ यदि ये सच है कि अगर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने अपना टाइम निकालकर इस कार्य को किया है और आपका ये कमेंट कहीं ना कहीं उनकी इज़्ज़त में गुस्ताखी है, तो आप समझ सकते हैं कि इसका मतलब भी क्या होता है। खैर, ये सब राजनीतिक माहौल है और उस माहौल में बढ़िया तरीके से इस चीज़ को उठाया गया, social media पर आधा वीडियो डाला गया, अनपढ़ को वोट मत देना, इस आधार पर Unacademy ने निकाला। तो अब नेताजी की बात सुनिए,
जहाँ तक मैंने उस अध्यापक की बात सुनी, वीडियो देखा, तो उसने तो किसी का नाम नहीं लिया, उसने तो अनपढ़ नेता बोला।
ये पवन खेड़ा जी हैं, ये कह रहे हैं कि मैंने उस टीचर की बात सुनी, उसने तो केवल अनपढ़ नेता बोला, हमें तो बुरा नहीं लगा, फिर उनको क्यों बुरा लगा?
अब कोई।
अरे सर, आपको फुर्सत अगर हो थोड़ा समय निकाल करके आप प्लीज़ थोड़ा आगे का भी वीडियो अगर देख लिए होते तो उसमें कंटेक्स्ट क्लियर है। दो बातें एकदम क्लियर हो रही हैं। वो व्यक्ति बोल रहा है बेयर एक्ट्स के बारे में, हो सकता है कि इनके पास में जिन्होंने भी ब्रीफ किया हो वो ब्रीफिंग थोड़ी शॉर्ट ब्रीफिंग दी गई हो कि सर बस यही बात थी, देख लीजिए इस बात पर क्या हो गया, क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं देश के अंदर भी, विपक्ष को भी बहुत सारे काम है, सरकार को भी बहुत सारे काम है। आप और हम social media पर लगे हुए हैं, हमें लग रहा है हम ही सुपर बिज़ी हैं वास्तविकता में, तो हो सकता है कि जो भी कंटेक्स्ट रहा हो, लेकिन हाँ जानकारी पूरी रहे तो मैंने वो आप लोगों को दे दी है। बाकी आप समझदार हैं, आपका जो मत होगा वो आप कमेंट बॉक्स में भर भर के लिखिए, आपकी जो राय है वो भी बताइए। मेरे को लगा कि इस विषय पर आपको प्रॉपर जानकारी दे दी जाए।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करें।